हेलो फ्रेंड्स, आज बनाते हैं आलू से एकदम मज़ेदार सा snacks. इस snacks को आप कभी भी बना सकते हैं, बच्चे को खासकर बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और इस snacks को बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, एकदम इंस्टेंट बन जाता है। इस snacks को आप छोटी मोटी भूख में आसानी से बना सकते हैं। फिर देर किस बात की, चलते हैं बनाते हैं। इस snacks को बनाने के लिए एक पैन में दो चम्मच तेल को गरम करना है, बस दो ही चम्मच डालना है, ज़्यादा तेल नहीं डालना है। अब इसमें हमें डालना है एक चम्मच क्रश किया हुआ लहसुन। ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन पीस के बिल्कुल भी नहीं डालें। अब इस लहसुन को हमें एक मिनट तक भूनना है, तब तक भूनेंगे जब तक इसका सिर्फ कच्चापन ही ख़त्म करना है, लाल नहीं करना है, बिल्कुल भी ब्राउन नहीं करना है। अब इसका कच्चापन ख़त्म हो गया। अब इसमें एक कप पानी डाल देंगे, साथ में ही डालेंगे एक चम्मच चिली फ्लेक्स और पानी को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे जब तक पानी में उबाल नहीं आ जाए। अब इसमें साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच नमक। नमक पानी में ही डाल दें, पानी में डालने से एक जैसा नमक होता है और पानी में घुल भी जाता है। अब ये पानी गर्म हो गया, पानी में उबाल आ रहा है, उबाल आने से लहसुन का पूरा फ्लेवर पानी में आ जाएगा। अब इसमें डाल देंगे एक कप चावल का आटा और चावल का आटा पानी में इस तरह से डाल के मिक्स करना है और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे कि चावल का आटा में बिल्कुल भी लम्स नहीं रहे। अब चावल के आटे को पानी में अच्छी तरह से पकाना है। जैसे ही चावल का आटा पानी में पकेगा वैसे ही चावल का आटा का क्वांटिटी डबल हो जाएगा। अब ये चावल का आटा अच्छी तरह से पानी में पक चुका है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ऑफ करके इस तरह से मिक्स करेंगे और मिक्स करके ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। अभी चावल का आटा अच्छी तरह से ठंडा हो गया। ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं एकदम चिकना हो गया, पैन में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। अब इस चावल आटे को हम एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। अब हमें लेना है दो पीस उबला हुआ आलू। मैं यहाँ पे बड़े साइज़ का उबला हुआ आलू ली हूँ, आप मीडियम साइज़ का ले रहे हैं तो तीन पीस ले लें। अब इस आलू को हमें ग्रेट करना है इस तरह से, आप मैश भी कर सकते हैं। अब ये आलू पूरी अच्छी तरह से ग्रेट हो गया है। आप ध्यान रखें कि आलू जब भी लें तो ठंडा लें, गर्म बिल्कुल भी ना लें। अब इस उबले हुए आलू को हमें चावल के आटे में डाल देना है, जो हमने चावल के आटा को रखा था ना, उस आटे में। साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच नमक। नमक सिर्फ आलू इतना ही डालना है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लोर। यदि आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप एक चम्मच मैदा भी डाल सकते हैं। अब इन सब चीज़ को इस तरह से मिक्स कर देंगे। अब इसे अच्छी तरह से हाथ से मिक्स करेंगे। यदि हाथ में थोड़ा बहुत चिपके तो आप हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लें। अब एकदम ये डो के फॉर्म में आ गया है।
अब हाफ लोई लेंगे, इस तरह से आधा ही लोई लेना है और हाथ से इस तरह से रोल करना है। रोल करके लंबा कर लेंगे। इस तरह से आप रोल करके कट करेंगे तो एक साइज़ का बनेगा। अब ये रोल हो गया है। अब इस रोल को कट कर देंगे। आप नाइफ से भी कट कर सकते हैं। आज मैं यहाँ पे पिज़्ज़ा कटर से कट कर रही हूँ। बस इस तरह से कट करेंगे। अब एक साइज़ का कट करें। अब ये कट हो गया है। अब इस तरह से हाथ से लेना है और बस शेप दे देना है इस तरह से करके। बस अब सेम तरीके से इसी तरह से बना लेंगे। बस इस तरह से हमें शेप दे देना है। अब सारा पटेटो गार्लिक बन के रेडी हो गया। अब इससे हम फ्राई करेंगे। अब फ्राई करने के लिए तेल गरम करेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा तो इस तरह से हमें डाल देना है और गैस का फ्लेम हाई कर देना है। हाई फ्लेम में इसे तलना है। अब एक बार पलट लेते हैं। पलट के गोल्डन होने तक हमें फ्राई करना है। चावल आटा रहने के कारण इसमें तेल बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करता है, एकदम ड्राई बन के रेडी होता है। अब ये पूरा अच्छी तरह से गोल्डन कलर का हो गया है। अब हम निकाल लेते हैं और सेम प्रोसेस से बाकी का भी फ्राई कर लेंगे। आप इस पटेटो गार्लिक को कभी भी बना सकते हैं, इसके लिए किसी भी ओकेज़न की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बनाने में भी इजी है और इजी के साथ साथ खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी बना है, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।